स्वागत आप देख रहे हैं कहानी कुर्सी के हमारे स्पेशल सेट से। और बड़ी खबर अरविंद केजरीवाल ने आज बना दी है। अरविंद केजरीवाल ने ईडी को अपनी हिरासत में यह बताया है कि Vijay Nair जो इस शराब घोटाले का मिडल मैन था, वो मुझे नहीं, आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था और अब इन दोनों मंत्रियों से भी ईडी पूछताछ कर सकती है। मतलब अरविंद केजरीवाल ने इन दोनों का नाम ले लिया है, मतलब इनको भी उन्होंने ईडी के फंदे में फांस लिया है। अब इन दोनों से भी ईडी पूछताछ करेगी जल्द, ये बहुत पॉसिबिलिटी इस बात की है। लेकिन एक जानकारी और है कि जब ये शराब नीति बनाई गई थी, भास्कर हमारे साथ जुड़ने जुड़ेंगे थोड़ी देर में तो बताएंगे आपको, तब ये दोनों लोग मंत्री नहीं थे लेकिन पार्टी के लिए काम करते थे, प्रवक्ता भी थे, मुख्य प्रवक्ता थे। तो क्या पार्टी में अरविंद Vijay Nair किसी हैसियत में इन, इन लोगों को रिपोर्ट करता था या arvind kejriwal झूठ बोल रहे हैं? क्योंकि ईडी ये कह रही है कि arvind kejriwal के दफ्तर में काम करने वाला आदमी, arvind kejriwal के घर के बगल में कैबिनेट मंत्री के बंगले में रहने वाला Vijay Nair, ये कैसे मुमकिन है कि उनको रिपोर्ट ना करता हो, किसी और को रिपोर्ट करता हो? ईडी उनकी बात मान नहीं रही है, लेकिन arvind kejriwal ने अब ऐसा लग रहा है कि अपनी जिम्मेदारी से पीछे हटने के लिए या उनको ना ओन करना पड़े Vijay Nair के साथ रिश्ता, या Vijay Nair जो है वो शराब की कंपनियों से, शराब के व्यापारियों से बात कर रहा था, नीति बनाने में उसका काम था, किक बैक लेने में या रिश्वत लेने में उसका कोई रोल था, इससे, और वो arvind kejriwal से सीधे सीधे जुड़ा हुआ था, इससे बचने के arvind kejriwal ने क्या अब अपने दो मंत्रियों को, जैसे रागी जी ने कहा, कुर्बान करने का फैसला कर लिया, मुझ पर आंच ना आए, चाहे मेरे दो मंत्री जो हैं वो उनके ऊपर मुसीबत आ जाए। क्या ये एडवाइस उनके वकीलों ने arvind kejriwal को दिया? arvind kejriwal ने खुद इन दोनों मंत्रियों का नाम लिया है और आतिशी जो है उनसे ये सवाल सीधा पूछा गया था, लेकिन उन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया। मैं वो रिएक्शन एक बार फिर दिखाना चाहता हूं जब आतिशी सिंह कोर्ट रूम में मौजूद थी, वहां ईडी ने जब नाम बताया कि arvind kejriwal ने इनका नाम लिया है तो आतिशी भौचक्की रह गई। हमारे रिपोर्टर अंदर मौजूद थे, वो कह रहे हैं कि उन्होंने वहां सुनीता केजरीवाल बैठी थी, उनकी ओर देखा, सुनीता केजरीवाल, और उनका रिएक्शन जो था ऐसा था बिल्कुल हैरान जैसे वो रह गई हों, लेकिन जब बाहर निकली तो मुस्कुराहट थी चेहरे पर, लेकिन इस सवाल का कोई जवाब उन्होंने नहीं दिया। फिर आप देख लीजिए आतिशी सिंह का रिएक्शन इस सवाल पर, क्या Vijay Nair उनको रिपोर्ट करता था?
आपका नाम आया है, आप कुछ नाम लिया गया है, आपका नाम आया है, आप कुछ कहना चाहेंगे मैम? पहली बार आप कोर्ट में थी, उन्होंने कहा कि सीएम साहब ने कहा है कि Vijay Nair आपको रिपोर्ट करते थे। नाम लिया गया है, आपका नाम आया है, आप कुछ कहना चाहेंगे मैम? पहली बार आप कोर्ट में थी, उन्होंने कहा कि सीएम साहब ने कहा है कि Vijay Nair आपको रिपोर्ट करते थे।
ये इस सवाल का जवाब कभी ना कभी तो देना पड़ेगा उनको भी और सौरभ भारद्वाज को भी, और शायद वो भी ये जानना चाहते होंगे आ, सुनीता केजरीवाल से या arvind kejriwal के वकीलों से कि हमारा नाम क्या कैसे लिया गया या क्या वाकई में arvind kejriwal ने लिया या ईडी कहानी बना रही है इसको लेकर के। आपको मैं तस्वीरें लेकिन दिखाता हूं इस वक्त की जब arvind kejriwal को दिल्ली की तिहाड़ जेल शिफ्ट करने की तैयारी की जा रही है, क्योंकि 15 अप्रैल तक के लिए उनकी जुडिशियल रिमांड में उनको भेज दिया है अदालत ने, यानी 15 अप्रैल तक वो अब जेल में रहेंगे। ये जेल वैन है जिसमें उनको जिसमें उनको शिफ्ट किया जाएगा जेल में। और तीन किताबें उन्होंने वहां मांग, मांगी अपने लिए अदालत से कि मुझे तीन किताबें ले जाने की इजाजत दी जाए। बड़ी इंटरेस्टिंग है जानकारी। एक उन्होंने कहा मुझे गीता की कॉपी चाहिए, एक रामायण मुझे चाहिए और एक सीनियर जर्नलिस्ट हैं नीरजा चौधरी, उन्होंने भी एक किताब लिखी थी, उसका हाल ही में विमोचन हुआ था, how PM decides, how prime ministers decide. मतलब उन्होंने सारे प्रधानमंत्रियों के बारे में लिखा है कि वो सरकार कैसे चलाते थे या निर्णय कैसे लिया करते थे। तो ये एक किताब उन्होंने स्पेसिफिकली मांगी है, ये देखना होगा। और दूसरा उन्होंने कहा है कि मुझे अपनी दवाइयां साथ ले जानी है, ये तीन किताबें, स्पेशल डाइट की अनुमति उन्होंने ली थी और ये कहा कि मेरी पत्नी जो है मुझसे समय, मुझसे मुलाकात कर सकें जेल में, सुनीता केजरीवाल, इसकी इजाज़त उन्होंने ली है। साथ में उन्होंने कहा कि मैं एक धार्मिक चिन्ह जो है पहनता हूँ, शायद कोई लॉकेट, वो पहनने की उन्होंने अनुमति मांगी है, क्योंकि कैदी बाहर से आ, कुछ भी चीज़ जो भी वो पहनता हो, चाहे अंगूठी पहनता हो, लॉकेट पहनता हो, कुछ भी तावीज़ पहनता हो, वो नहीं रख सकता है अपने अपने बदन पर, अगर जब तक उसके लिए कोर्ट जो है उनको इजाज़त ना दे। अतुल भाटिया भी हैं हमारे साथ। अतुल, जरा इसके बारे में बताइएगा क्या क्या डिमांड Arvind Kejriwal ने की है अब जब जेल में रहेंगे वो।
देखिए, जिस तरीके से Arvind Kejriwal ने अपने एक धार्मिक लॉकेट की बात की है कि वो उसको रख सके अपने साथ, तीन किताबों की उन्होंने बात की, दवाइयों की बात करी। अभी जो सामने आई है वो जैसी जो एप्लीकेशन judicial custody की जो एप्लीकेशन लगाई थी ईडी ने, वो सामने आई है। अभी जो ऑर्डर की कॉपी है, जो जज ने जो ऑर्डर की है, वो कॉपी नहीं आई है। लेकिन यहां पर बहुत अहम बातें जो केजरीवाल ने बोली है, जो एनडी गुप्ता है जो कि कोषाध्यक्ष है, उनको कंफ्यूज बता दिया है। अगर आप इस रिमांड कॉपी को बढ़ेंगे पढ़ेंगे, जो जेसी की कॉपी लगाई है ईडी ने, उसके अंदर ये लिखा है कि आम आदमी पार्टी के नेता एनडी गुप्ता ने अपनी स्टेटमेंट में कहा था कि चुनाव के दौरान किसी भी राज्य का कोई चुनाव प्रभारी होगा वो खुद पार्टी के संरक्षक यानी केजरीवाल तय करते थे, जबकि केजरीवाल ने कहा कि वो कंफ्यूज है। ये पीएसी यानी कि पॉलिटिकल अफेयर कमेटी तय करती है, जिसके मेंबर खुद एनडी गुप्ता है। यानी कि एनडी गुप्ता की स्टेटमेंट पे भी Arvind Kejriwal ने सवाल खड़े किए हैं। मतलब साफ है यहां पर सौरभ कि केजरीवाल ने ना तो किसी सवाल का सीधा जवाब दिया, बल्कि पूछताछ में जब उनसे पार्टी नेताओं के बयान उन्हें दिखाए गए तो उल्टे उन्हें ही उन्होंने कंफ्यूज घोषित कर दिया। एनडी गुप्ता को कंफ्यूज घोषित कर दिया, तो Saurabh Bharadwaj का नाम उन्होंने ले दिया कि Vijay Nair उनको रिपोर्ट करता था, आतिशी सिंह को बोल दिया कि Vijay Nair उनको रिपोर्ट करता था। तो अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि एनडी गुप्ता को भी टारगेट किया है, उनको भी कंफ्यूज जो है वो बता दिया Arvind Kejriwal ने। और सौरभ, यहां पर गौर करने बात लायक यह है कि जो स्टेटमेंट ये हुई है बाकायदा इसकी सीसीटीवी फुटेज है, ऑडियो है इसके अंदर, इसलिए इस बयान से अब केजरीवाल पलट नहीं सकते हैं।
बिल्कुल ठीक है, ठीक, मतलब अपने एक और, ये तो ये तो राज्यसभा सांसद है ना एनडी गुप्ता, अच्छा इनको भी अच्छा एक कोषाध्यक्ष हैं, ट्रेजरर हैं, एक बार भास्कर इनके बारे में बता देंगे, बताइए जरा भास्कर।
नहीं, अब नहीं है।
भाई पार्टी रोल तो यूं आया कि भाई पार्टी को अगर पैसा मिला तो पार्टी के कोषाध्यक्ष को पता होगा, कोषाध्यक्ष कह रहे हैं कि हमारे पार्टी के प्रमुख से पूछिए, प्रमुख कह रहे हैं कि मेरा कोषाध्यक्ष कंफ्यूज है। भास्कर
बिल्कुल, देखिए एनडी गुप्ता का दूसरा टर्म अभी शुरू हुआ है राज्यसभा का, दूसरी बार उनको दिल्ली से राज्यसभा में भेजा गया है। तो ऐसा नहीं है कि वो आज आए हैं पार्टी में, और पहले वो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए थे, बजाबते धूमधाम के साथ उनको पार्टी में लाया गया, कोषाध्यक्ष उनको बनाया गया, बड़ी जिम्मेदारी है उनके पास में। और आज अगर ईडी के सामने दिल्ली के मुख्यमंत्री ये कहते हैं कि वो कंफ्यूज है, तो इसमें एक थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट भी है। देखिए, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो कोई फैसला लेती है, नाम ये जरूर दिया जाता है कि उनकी हाईएस्ट बॉडी जो है उसमें ये फैसला हुआ है। आम आदमी पार्टी की हाईएस्ट बॉडी पीएसी है, पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी, उसमें तेरह चौदह मेंबर्स होते हैं और उसी में जो भी फैसला होता है उसके हवाले से बताया जाता है कि उस कमेटी का ये फैसला हुआ। इस बारे में कह सकते हैं कि यहां Arvind Kejriwal सही है, लेकिन दूसरा इसका पक्ष ये है कि हर कोई जानता है कि आम आदमी पार्टी में जो भी फैसला होता है वो Arvind Kejriwal का फैसला होता है। अगर एनडी गुप्ता ये कह रहे हैं कि ये फैसला Arvind Kejriwal ने लिया है कि आतिशी गोवा चुनाव के प्रभारी होंगे, तो निश्चित रूप से ये Arvind Kejriwal का फैसला होगा जिसको पीएसी में अनुमोदित किया गया होगा, पीएसी से पास किया गया होगा। और Arvind Kejriwal के किसी भी फैसले को कोई भी पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी हो या कोई भी बड़ी बॉडी हो, उसको कोई ठुकरा नहीं सकती, कोई इनकार नहीं कर सकता। तो इसमें दोनों ही पक्ष है।
हम्म
अगर Arvind Kejriwal ये कह रहे हैं कि वो कंफ्यूज हैं, तो उसके पीछे शायद ये तर्क रहा हो कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि पीएसी का मोहर लगा हुआ है इस पे, तो वो पीएसी का फैसला है, सिर्फ मेरा फैसला नहीं है।
ठीक, अच्छा चलिए ठीक है। एक बार मनीष प्रसाद भी हमारे सहयोगी, वो भी जुड़ गए हमारे साथ। आ, मनीष, पहले तो बताइएगा तिहाड़ जेल ले जाने की क्या तैयारी की जा रही है ईडी की, अब उनको वहां शिफ्ट करने के लिए, और वहां क्या बंदोबस्त किए गए हैं, और कोर्ट रूम की अगर और कोई जानकारी आपके पास हो तो दीजिए।
पहले सौरभ, शुरुआत कोर्ट रूम से ही करते हैं। जब कोर्ट रूम में ये ऑर्डर पास किया गया और कहा गया तो उस दौरान सुनीता केजरीवाल, साथ में Saurabh Bharadwaj और आतिशी मरलेना उस समय मौजूद थी और साथ में गोपाल राय भी थे और तमाम एमएलए भी थे। लेकिन स्थिति ऐसी थी कि जैसे ही जो एजी हैं उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि Vijay Nair ने स्टैब्लिश किया है कॉन्टैक्ट, और इस बात का भी जिक्र करते हुए कहा है कि वो सीधा रिपोर्ट आतिशी मरलेना और उसके अलावा Saurabh Bharadwaj की कनेक्टिविटी को दिखाते हुए, दर्शाते हुए जब जिक्र किया गया तो उसी दौरान इन सभी की शक्ल देखने लायक थी, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को देख रहे थे। वहीं सुनीता केजरीवाल थी, फिर उसके बाद करीबन पंद्रह मिनट का वक्त दिया गया जब इन्होंने एक एक करके सुनीता केजरीवाल, Arvind Kejriwal से मुलाकात की, उसके अलावा Saurabh Bharadwaj और आतिशी उस समय वहीं पे अंदर मौजूद थे। उन्होंने एक करीबन 10 से 12 मिनट तक कॉम्पैक्ट इनकी बातचीत हुई और फिर उसके बाद जो बाकी पार्टी के जो नेता और साथ में एमएलए हैं वो कोर्ट रूम के अंदर मुलाकात की। अब चूंकि यहां से सीधा तिहाड़ जेल के बैरक नंबर 5 ले जाना है, उसके लिए पूरी तैयारी की गई है। और एक बार हम आपको बता दें कि खासतौर पे जो गेट नंबर 2 है, लॉकअप से सीधा Arvind Kejriwal को गेट नंबर 2 से यहां से ले जाते हुए तिहाड़ जेल के बैरक नंबर 5 ले जाया जाएगा, जहां पर पूरा सैनिटाइज किया गया है बैरक को। इस बात का ध्यान रखा गया है कि जो बैरक नंबर एक दो सात जहां पर मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और संजय सिंह हैं, वहां पर केजरीवाल को ना रखा जाए, इसीलिए पांच नंबर की स्थिति तैयार की गई है और उससे सैनिटाइज करते हुए वहां पे जो अरविंद केजरीवाल को तीन किताबों का उन्होंने कहा, साथ में मेडिसिन का कहा और कहा कि स्पेशल डाइट उनको दी जाए क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती, तो उसका जिक्र करते हुए वो पूरी तैयारी की जा रही है। और इस समय गेट नंबर टू के बाहर जो रैपिड एक्शन फोर्स है उनका डिप्लॉयमेंट है, उसके साथ साथ जो दिल्ली पुलिस है उनको डिप्लॉय किया गया है और ये जो पूरा एरिया है इसको ग्रीन कॉरिडोर के तौर पर तैयार किया जाएगा क्योंकि अभी समय लगना है और करीबन जो हमारे सोर्सेज हैं वो बता रहे हैं कि करीबन आधे से एक घंटे का वक्त और लगेगा जब ये पूरा जो पेपर प्रोसीजर है वो पूरा होगा और फिर उसके बाद अरविंद केजरीवाल को यहां से सीधा तिहाड़ जेल भेजा जाएगा। हम आपको इस बात की भी जानकारी दे दें, कोर्ट रूम में जब Vijay Nair के इंटरोगेशन रिपोर्ट का हवाला देते हुए जब एजी बता रहे थे, सरकारी पक्ष लेते हुए ईडी के जो लॉयर हैं वो उन्होंने जब जिक्र किया तो उस जिक्र में साथ में कॉल डिटेल और 45 करोड़ रुपए जो कि गोवा इलेक्शन में लगाया गया था उसका जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि इसको कोरोबरेट करने के लिए हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक डिटेल्स मौजूद हैं।
जी।
उसके अलावा सीडीआर साथ में इलेक्ट्रॉनिक मीडियम मौजूद है और समीर महेंद्रू और जो पूरा डिटेल एक एक करके कोर्ट रूम का दिया गया। और यहां पर अब इसीलिए अरविंद केजरीवाल को तिहाड़ तक पहुंचाने की पूरी तैयारी की गई है, जिसमें Delhi police, rapid action force, CR.
ठीक है मनीष, ठीक है Manish. अब जब वो जब वहां से उनको रवाना होती है गाड़ी तब हम आपके पास फिर लौटेंगे। अरविंद केजरीवाल को तिहाड़ शिफ्ट करने की तैयारी की जा रही है और जैसा मनीष बता रहे थे, मनीष सिसोदिया वहीं है, संजय सिंह, सत्येंद्र जैन वहीं अलग अलग बैरकों में है, उनसे अलग बैरक में अरविंद केजरीवाल को बैरक नंबर पांच में रखने की तैयारी की गई। लेकिन तिहाड़ जेल तो दिल्ली सरकार के अंडर आती है ना,
बिल्कुल आती है। और देखिए, मैं इसमें बड़ा साफ तौर से देखता हूं कि देखिए, जब आप आतिशी की बात करते हैं तो आतिशी जो है पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की मेंबर है पीएसी की।
पीएसी की,
और दूसरी बात ये भी आपको ध्यान रखनी चाहिए कि जो आतिशी हैं वो एडवाइज़र थी मनीष सिसोदिया की एज डिप्टी सीएम, तो एडवाइज़र थी, तो ऐसा ये जो बात adviser to deputy CM, तो ये कोई अचंभे की बात नहीं है कि Vijay Nair कोई उनको रिपोर्ट ना करता हो या करता हो।
as adviser to CM, deputy CM. नहीं, अचंभा इस बात का कि अरविंद केजरीवाल नाम ले रहे हैं।
मैं मैं कह रहा हूँ, मैं अब उसके पे भी आ रहा था, मैं उसके पलट के आ रहा हूँ।
हाँ,
देखिए, मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल जिस तरह के व्यक्ति हैं वो उन्होंने पूरा तय कर लिया है कि वो पहले से कहते आए हैं कि ये सरकार जो है वो आम आदमी पार्टी को ख़त्म करना चाहती है, तो वो पहले ही आम आदमी पार्टी के सारे लोगों को जेल ले जाना चाह रहे हैं ताकि हो जाए सिद्ध कि आखिर सब अंदर चले जाएं और सिद्ध हो जाए कि
अभी किसी ने मजाक में लिखा, अरविंद केजरीवाल कह रहे थे मैं जेल से सरकार चलाऊंगा, तो अब आतिशी और Saurabh Bharadwaj बाहर रह गए थे, उनको भी अंदर बुलाने का इंतजाम उन्होंने कर दिया है।
नहीं नहीं, मैं तो और पॉलिटिक्स सौरभ, मैं और पॉलिटिक्स सौरभ मैं और पॉलिटिक्स देख रहा हूँ इसमें।
सब पूरी कैबिनेट अंदर वैसे कह रहे मजाक की बात हुई।
उन्होंने जो तीन किताबें मांगी हैं वो भी बड़ी सिग्निफिकेंट हैं।
हम्म
एक उन्होंने गीता मांगी, एक रामायण मांगी और तीसरी मांगी जो आपने बताया कि how prime ministers decide.
हम्म
तो पहला जो है हिंदुत्व का वो है कि मैं जो हूँ, जो पहले से वो दिखाते आए हैं कि मैं हिंदुत्व को मानता हूँ, मैं बहुत उसको फॉलो करता हूँ।
हम्म
देखिए, आपने जब राम मंदिर का पूरा इशू हो रहा था तो किस तरह से वो जो है अपना प्रोजेक्शन कर रहे थे।
हम्म।
और तीसरा कि how prime ministers decide, तो प्राइम मिनिस्टर पे पहले से वो ये कहते आए हैं कि
एक बार जरा बीजेपी इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, सुधांशु त्रिवेदी आए हैं पीसी करने।
स्वघोषित कट्टर ईमानदार दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी के समर्थन में भ्रष्टाचार के पुराने आरोपियों और पुराने गुनाहों में आबद्ध रहे तमाम राजनीतिक दलों ने उनका समर्थन किया था और इसके लिए भावनात्मक आधारों का भी उपयोग करने का प्रयास किया गया, परंतु आज न्यायालय ने जो निर्णय सुनाया है वो तथ्यात्मक आधार पर है। तथ्यात्मक आधार पर दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री arvind kejriwal जी को 15 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा गया है, परंतु इस तथ्यात्मक आधार से बड़ा संवैधानिक और नैतिक प्रश्न खड़ा हो रहा है, क्योंकि वो हिरासत से सत्ता की सियासत करने वाले मुख्यमंत्री तो रह ही चुके थे और अब अभी तक उन्होंने judicial custody के बाद भी कोई उत्तर नहीं दिया है। इससे यह बहुत साफ हो जाता है कि सारा विपक्ष जिस आरोपी को बचाने के लिए प्रयास कर रहा था, न्यायालय की दृष्टि में वो गंभीर आरोप हैं और जो लोग केवल बयानबाजी करने का प्रयास करते हैं, ये विषय सिर्फ एक कानून या नियम का नहीं है। निश्चित रूप से न्यायालय के समक्ष कुछ ऐसे तथ्य रहे होंगे जो ना आपके संज्ञान में है ना हमारे संज्ञान में है, जिनके आधार के ऊपर यह निर्णय लिया गया। अतः हमारे विपक्षी दल जो निरर्थक और अनर्गल बयानबाजी करते हैं, उन्हें इन गंभीर तथ्यों पर विचार करना चाहिए और न्यायालय ने अपना इस विषय पर अभिमत दे दिया है। Those who try to portray the bogey of victimhood, I would like to underline that today's judgment of the court is based on the concrete evidences for which neither we or nor you or anybody else is privy to it. So it is the jurisprudence of the court which has decided to extend this judicial custody for 15 days. Now it raises certain moral and constitutional question. यहां पर मैं याद दिलाना चाहता हूं कि ये रामलीला मैदान में ही शाजिया जी जिसके संस्थापक सदस्यों में रही, अन्ना जी उनके गुरु हुआ करते थे और हिंदी में एक कहावत होती है, गुरु गुड़े रहे चेला शक्कर हुई गए। तो गुरु ने तो कहा था हम राजनीति में नहीं आएंगे, चेला राजनीति में आके मुख्यमंत्री भी हुए लिए। परंतु कल उन्होंने एक दूसरी रैली की जिसमें उनके गुरु बदल गए, गुरु लालू प्रसाद यादव जी हो गए। और मुझे प्रतीत होता है शायद उनके भी गुड़ के मुकाबले ये शक्कर होने की तरफ ना आगे बढ़ जाएं, क्योंकि लालू प्रसाद यादव जी ने तो कम से कम इस्तीफा दे दिया था जब वो जेल जाने लगे थे, अभी तक इन्होंने इस्तीफा नहीं दिया है। तो निश्चित रूप से यह दिखाई पड़ रहा है कि अपने गुरु की सारी शिक्षाओं को गुड़ गोबर करने का काम केजरीवाल जी ने आम आदमी पार्टी के अपने पूरे चाल चिंतन चेहरा चरित्र में दिखा दिया है। चरित्र लोगों को समझ में आ ही गया था, चाल पहले ही गड़बड़ नजर आ रही थी, अब चेहरा भी बिल्कुल साफ हो गया है। अब मैं यह भी कहना चाहता हूं कि इस प्रकार की मीडिया में रिपोर्ट आई है कि केजरीवाल जी ने वहां नाम लिया है कि मुख्य आरोपी Vijay Nair आतिशी और Saurabh Bharadwaj को रिपोर्ट करते थे। महोदय, अब मैं ये कहना चाहूंगा, ये तो समझना बड़ा मुश्किल है कि भाई शराब का घोटाला तो था, जिसको देखो वही आज यहां मदहोश है। अब यहां किसने है पी और किसने है पिलाई, ये तो समझना बड़ा मुश्किल हो रहा है भाई। लगता है सबने मिल बांट कर है पी और पिलाई। यह दर्शाता है, या जिसे हमने हिंदी में एक कहावत है ना, एक हुतो समझाइए आके कूपही में ही भांग पड़ी है। अर्थात एक व्यक्ति हो जो गलत रास्ते पे जा रहा हो, उसे आप सही रास्ते पे लाने का प्रयास कर सकते हो, नशे में हो, पर ऐसा लगता है कि कुएं में ही भांग पड़ी है तो जिसने पिया वही नशे में है। ये गंभीर प्रश्न उठा रहा है। और अब इसके साथ यह भी बात बहुत साफ होती जा रही है कि केजरीवाल जी निरंतर ईडी के सामने आने से क्यों बच रहे थे। शायद उनको लग रहा हो और उनके आम आदमी पार्टी के बाकी सदस्य जो बहुत ही उत्साह और उच्छृंखलता के साथ उनका बचाव करते नजर आ रहे थे, शायद वो इस संभावित खतरे से डर रहे थे कि मानो वो कह रहे हो कि केजरीवाल जी कह रहे हो, बैठा हूं दिल में इतने राज छुपाए, जरा सा होंठ हिले तो जाने कितनों का दिल डगमगाए। तो इसलिए हम यह बात स्पष्ट करना चाहते हैं कि शराब घोटाले को लेकर दिल्ली सरकार की स्थिति भ्रष्टाचार के आरोप में उत्तरोत्तर स्पष्ट होती चली जा रही है। न्यायालय के द्वारा यह निर्णय होने के बाद अब यह देखने का विषय होगा कि केजरीवाल जी इस्तीफा लेते हैं या अपने किसी दूसरे गुरु के नक्शे कदम पे चलते हुए देखना होगा कि वो नई राजनीति के स्वयंभू किरदार कोई नई राजनीति की तरफ बढ़ते हैं या पुरानी राजनीति को, जिसे कहते हैं ना old wine in a new bottle, तो पुरानी राजनीति को एक नए किरदार में प्रस्तुत करते हैं। धन्यवाद। अब शाजिया जी आपको संबोधित करेंगे।
देखिए, तो बीजेपी ने भी यही मुद्दा उठाया कि अब आतिशी और सौरभ भारद्वाज का नाम भी अरविंद केजरीवाल ने ले लिया है, मतलब दिल्ली की शराब नीति बनाने में और इस शराब घोटाले में सब मिले हुए थे क्या? भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सुधांशु त्रिवेदी ने अभी इसी प्रश्न को उठाया और फिर अंत में वो जाते हुए और ये भी कहा देखना होगा अरविंद केजरीवाल इस्तीफा देते हैं या फिर कुछ नए किस्म की राजनीति वो करते हैं। तो ये सवाल तो हमारे सामने अभी भी खड़ा है। अब तो arvind kejriwal tihar jail पहुंच गए, तो तिहाड़ जेल से वो सरकार कैसे चलाएंगे? judicial custody में तो मतलब जब ईडी की कस्टडी थी तब तो उनकी पत्नी या उनके सहयोगी या वकील जो है रोज उनसे मुलाकात कर सकते थे। जेल में रोज मुलाकात नहीं होती है। जेल में आप हफ्ते में दो बार किसी से मुलाकात कर सकते हैं। आपको नाम देंगे कि ये व्यक्ति मुझसे मिलने आ सकता है तो वो उन, उन वो लोग मुलाकात कर सकते हैं। तो वहां से कितने कैसे निर्देश निकलेंगे? यहां से तो वो आदेश जारी कर रहे थे, बार बार कह रहे थे कि भाई उनके मंत्री कह रहे थे अरविंद केजरीवाल ने हमें आदेश दिया है दिल्ली में ये काम करने के लिए। तो अब जेल से कैसे सरकार चलेगी, ये सवाल जो है हमारे सामने अभी भी खड़ा हुआ है कि आखिर अब क्या कोई दबाव अरविंद केजरीवाल के ऊपर पड़ेगा कि वो इस्तीफा दे? ये मामला अदालत में भी जा सकता है क्या? अब तो पंद्रह दिन का मामला हो गया ना आगे जेल से।
देखिए, मुझे लगता है कि अरविंद केजरीवाल जिद पर अड़े हुए हैं, लेकिन अब किसी भी तरह से, और ठीक है आप ये कह सकते हैं कोई कानून नहीं कहता है, लेकिन खुद आम आदमी पार्टी के लोग, खुद दिल्ली की जनता, आप जिस तरह से सरकार चलाना चाह रहे हैं, जिस तरह से सुनीता जी जाएंगी, उनके जरिए कोई एक कहें कि अचानक एक फरमान सा जारी हो जाएगा, उसको वो पढ़ देंगी, उसके आधार पर कोई मंत्री खड़ा होगा और कहेगा कि आज सीवर सफाई करा दो, आज दवा जो है मिलने लगे, आज पैथोलॉजिकल टेस्ट हो जाए, ऐसे सरकार चलती नहीं। और मेरा ये मानना है कि अरविंद केजरीवाल के ऊपर वो दबाव इस तरह का पड़ेगा कि उनको मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़नी पड़ेगी, भले ही कानून कोई नहीं, उनकी पार्टी के भीतर से ये आवाज तेज होगी। और अगर वो कुर्सी ये नहीं छोड़ेंगे तो जो पार्टी थोड़ा देर में टूटने वाली होगी वो शायद थोड़ा जल्दी टूट जाएगी। मैं अब पार्टी के ऊपर संकट ज्यादा बड़ा देखता हूं।
समीर जी, इस्तीफा देंगे?
देखिए, मुझे लग रहा है पार्टी, सरकार और संगठन दो अलग चीज होती है। अरविंद केजरीवाल पार्टी के संयोजक जरूर है, जेल में रखा हुआ पार्टी चला सकते हैं, लेकिन जेल में रखा हुआ सरकार नहीं चला सकते हैं। और खबर यह आ रही है कि एलजी ने, ने कानूनी विकल्पों पर विचार करना शुरू कर दिया है। कल एलजी को अगर मुख्यमंत्री से बात करना है दिल्ली की किसी व्यवस्था को लेकर, तो क्या एलजी तिहाड़ जेल मिलने जाएंगे या अरविंद केजरीवाल को तिहाड़ से बुलवा कर अपने गवर्नर हाउस में मिलने बुलाएंगे? चीफ सेक्रेटरी को अगर मुख्यमंत्री से किसी मामले में सलाह लेना है, आदेश लेना है या बात करनी है, तो क्या चीफ सेक्रेटरी जेल जाएंगे? क्या सारे मंत्री रोज जेल मिलने जाएंगे? ऐसा नहीं होता कि मुख्यमंत्री एक दिन में एक निर्णय दे दे और बाकी समय वो आराम करता रहे। मुख्यमंत्री को 24 घंटे सातों दिन काम करना पड़ता है। 2 करोड़ दिल्ली वासियों की समस्याओं को देखने के लिए मुख्यमंत्री 24 घंटे काम करता है। जेल में रहकर जो संभव नहीं है। केजरीवाल जो बाल हट पाल के बैठे हैं कि मैं जेल से सरकार चलाऊंगा, उनका बाल हट जल्दी टूटने वाला है।
नहीं तो होगा क्या? एलजी कुछ करेंगे?
एलजी इस मामले में कानूनी सलाह लेंगे और मुझे लग रहा है अगर एलजी को ये लगता है कि इस मामले में आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल का रुख यही है कि arvind kejriwal tihar jail से सरकार चलाएंगे। तो एलजी अपनी राय गृह मंत्रालय को भेजेंगे और मुझे लग रहा है कि इसके बाद ये गृह मंत्रालय तय करेगा कि क्या करना है। हो सकता है कि दिल्ली के अंदर नया मुख्यमंत्री बनाने के लिए एलजी बोल दे कि आप बनाइए, वरना केंद्र सरकार निर्णय लेगी।
ठीक है।
हो सकता है कि मामला सुप्रीम कोर्ट में जाए और सुप्रीम कोर्ट इस मामले में कोई निर्णय ले या कोई अपना।